आज के हमारी इस वीडियो का टोपिक हाउ टो चूज राइट MCB ब्रेकर मतलब की कौन सी MCB कहां पर लगाते हैं उसे हम कैसे सेलेट करेंगे दोस्तों आज का यह है वीडियो इलेक्टिकल से जुड़े सभी लोगों के लिए काफी जाता इंपोर्टेंट है क्योंकि जब कभी हम इलेक्टिकल सेफटी या प्रोटेक्शन की बात करते हैं तो उस समय सबसे पहले जिस ब्रेकर का नाम आता है वो आता है हमारी MCB अब यह है जो MCB हमारे सामने आती है यह MCB कहीं टाइप्स की होती है आप यहाँ पर देख सकते हो इस MCB पर यहाँ पर लिखावा है B6 इस MCB लिखावा है C32 इस पर लिखावा है D100 मतलब कि हमारे पास में जो MCB आती है उसके जो टाइप्स होते है वह मुख्य तोरप के 5 ट लगानी चाहिए, तो दोसो इन्हीं सब पॉइंट के ओपर आज की इस वीडियो के देम बात करेंगे, तो बिना जादी दिकरें, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, दोस्तो अगर वीडियो को स्टार्टिंग में, मैं आपको एक सिंपल से उधारन से आपको इसके बारे में बताऊं तो इसका एक सिंबल सा उधारण यह हो सकता है कि आपको कहीं बार बोला जाता है कि कभी भी हमारे घरों के अंदर D-type की MCB को नहीं लगाना चाहिए मतलब कि ऐसी MCB जिसके ओपर लिखा हुआ है D-32 या फिर D-10 इस type की MCB को आपको कभी भी घर में नहीं लगाना चाहिए आखिर कर ऐसा क्यों बोला जाता है तो दोस्तों इसके पीछे की वज़े यह है कि यह जो D-type की MCB होती है इसे बनाया गया हमारे high flux rating current वाले उपकरण के लिए जैसे उधारन के लिए हमारी जो welding machine होती है हमारी X-ray machine होती है उन सभी के लिए यह D-type की MCB को बनाया गया है लेकिन अगर इसी MCB को आप आपके घर पे लगा दोगे तो आपके घर के जो उपकरण है उस उपकरण को हमारी MCB protection ही नहीं देगी यह हमारी ओवरलोड से खराब हो जाएगी लेकिन हमारी MCB ट्री भी नहीं होगी तो इसलिए आपको एक बात का हमेशा ध्यान नहीं कभी भी आपके घर पे आपको D-type की MCB नहीं लगानी है तो दोस्ता भी सुधारन और इस नोले से आपको यह तो पता चल गया है कि आखिर कर यह D-type, C-type, B-type यह सब क्या है यह सभी हमारे MCB के types को बताते हैं कि आखिर कर हमारी कौन सी MCB हमें कहां लगानी चाहिए अगर दोस्ता हम सबसे पहले B-type की MCB की बात करें तो इस MCB को मुख्य तोर पे हमारे house load के हिसाब से बनाए गया है मतलब कि कभी भी आपको घर पे MCB लगानी है तो आपको सबसे पहले B-type की MCB को select करना चाहिए अगर अभी हम यहाँ पे यह जो B लिखा हुआ है इसकी बात करें यह हमें क्या बताता है तो यह हमें इस बात को बताता है कि हमारी जो भी MCB है इस MCB में से जब भी इसकी रेटिंग से 3-5 गुना ज़्यादा करन निकलेगा तो यह MCB मात्र 0.04 से लेके 13 सेकंड के बीच में ट्रिप हो जाएगी तो इससे आप एक उधारने समझ लिए उधारने के लिए मान लिए आपके पास में जो MCB है इस पर लिखा हुआ है B10 मतलब कि यह है जो हमारी MCB है यह हमारी 10 Ampere किये और किस टाइप के MCB है हमारी B-type किये तो अब यह है जो B-type लिखा है यह हमें इस बात को बताएगा कि आपने जो MCB पर load जोड़ गा है उधारन के लिए मान लिए आपने यहाप एक load जोड़ गा है और यह load किसी भी कारणवस हमारे 10 Ampere जादा करें लिए लिए 10 Ampere से कितना जादा तो उधारन के लिए मान लिए यह हमारे MCB के 3-5 गुना जादा करें लिए जैसे कि 10 की जगे हमारे 30-50 Ampere करण लिए लिए तो इस केस में क्या होगा हमारी जो यह MCB होगी इस MCB को ट्रिप होने में 0.04 से लगे 13 सेकंड के बीच का समय लगेगा इसके बार में दोस्तों next हम C-type की MCB की बात करें तो इसे मुख्य हमारे inductive load के लिए बनाए गया है inductive load कौन से होते हैं तो जैसे कि हमारे motor जो होती है उन सभी motor के अंदर जब भी हमको किसी MCB की जगरत पड़ेगी तो हमें C-type की MCB ही लगानी चाहिए आपको एक बात का और यह भी ध्यान अखना है कभी अगर आपको घर के लिए B-type की MCB नहीं मिलती है तो उस समय आप आपके घर पे C-type की MCB को भी लगा सकते हैं अब दोस्तों अगर हम इस C-type के बारे में समझे कि आखिरी C हमें क्या बताता है तो यह हमें इस बात को बताता है कि अगर इस MCB से इसकी rating से 5-10 गुना higher current निकलेगा उधारन के लिए अगर हमारी MCB C-10A की है C-type की 10A की है तो इस MCB में से जब भी 50 से लेके 100A current निकलेगा तो उस समय यह जो MCB होगी, यह MCB हमारी 0.04 से लेके 5 से के अंदर ही trip हो जाएगी इसके बार में दोस्तों हम D-type की MCB के बात करते हैं तो इसका मैंने आपको पहले भी बता है कि यह जो D-type की MCB होती है इसका ओपयोग हम welding machine के अंदर मुख्य तोर पे करते हैं इसके जो current tripping capacity होती है वह हमारी 10 से 20 गुना होती है मतलब कि अगर हमारी MCB पे 10 Ampere, D-10 Ampere डिकावा है तो इसका मतलब यह कि हमारी MCB में से जब भी 10 से 20 गुना मतलब कि 100 से 200 Ampere current निकलेगा तो उस case में हमारी MCB trip होने में 0.04 से लेके 3 सेकंड के बीच का समय लेगी अब दोस्ता हम next K-type और J-type की MCB की बात करते हैं इसके पर हम एक और point के उपर बात करते हैं कई लोगे मन में यह भी सवाल आ रहा होगा कि अगर MCB हमारी इसकी rating है 3 से 5 गुना या फिर 10 से 20 गुना ज्यादा current पर trip हो रही है तो फिर हमारी इस MCB के उपर जो लिखावा है यह 20 C यहाँ पर लिखावा है C 32 इसका मतलब क्या है तो दोस्तों यहाँ पर 32 MPR और यहाँ जो 6 MPR इस MCB पर show हो रहा है हमारी MCB इस पर trip होती है लेकिन इस पर trip होने पर हमारी MCB काफी ज़्यादा समय लगती है अगर हम average समय की बात करें तो आप दिखेंगे कभी आप इस MCB पर 6 MPR ज़्यादा current को गुजार देंगे जैसे 10 MPR को निकाल रहे हैं आप इस MCB से तो हमारी MCB 2-3 मिनिट या फिर इससे भी ज़्यादा समय बार trip होगी क्योंकि हमारी जो MCB है यह MCB पूरी heating के ओपर thermal के ओपर काम करती है इसके अंदर हमारा एक bimetallic contact होता है वो धीरे-धीर हमारा band होता है जैसे से करम होता है तो इस करम हमारी MCB को trip होने में काफे समय लगता है तो इसलिए हमारी सभी MCB के अंदर एक rating दी जाती है जिससे ज़्यादा अगर MPR निकलता है तो उस समय हमारी MCB जल्दी trip हो जाए इसके बाद में दोस्तों next हमारे पास में 2 MCB और बसती है एक K-type और Z-type अगर हम इन दोनों MCB की बात करे तो इन दोनों MCB को sensitive MCB बोला जाता है क्यूंकि अगर इन MCB से थोड़ा भी ज्यादा करण निकलता है एक्स्टा करण निकलता है तो MCB फटा फट trip हो जाती है तो इसलिए इनने sensitive MCB बोला जाता है अगर हम सबसे पहले K-type MCB की बात करें तो इस MCB के अंदर जब भी इसकी rating से 8 से 12 गुना जादा करें निकलता है तो उस समय हमारी MCB सिर्फ 1 millisecond के अंदर trip हो जाती है तो इसलिए इस MCB को sensitive MCB बोला जाता है लेकिन अगर दोस्तों हम Z-type MCB बात करें तो यह हमारी high sensitive MCB है तो यह जो MCB होती है इस MCB के अंदर अगर इसकी rating का सिर्फ 2 से 3 गुना ही जादा करें निकलेगा तो उस case में हमारी MCB सिर्फ 1 millisecond के अंदर ही trip हो जाएगी तो इसलिए इन दोनों MCB का उप्योग कभी भी घरों पे या फिर motor के लिए नहीं खिया जा सकता है यह MCB हमारी बार-बार trip होती रहेगी लेकिन अगर हम बात करें फिर इस MCB को लगा तेक है तो आप देखेंगे हमारी जो semi conductor device होते है हमारी transistor होते है हमारी charger control होते है उन सबी के अनर मेर के टाइप और जैट टाइप की MCB को उप्योग किया जाता है तो दोस्तों उमीद करता हूं कि आज के इस वीडियो के मादे हम सब को कही ना कई कुछ बहते जानकर दे मिली होगी